ओम प्रमात्मने नमहां शियत्रमे अध्याय में साल्व के साथ यादवों का युद्ध तो सिसुगदेव जी कहते हैं कि परिक्षर आबो मने उस्यों किसी लीला करने वाले भगवान सीकर्षन का एक और भी अध्वचत सुनो इसमें यह बताया जाएगा कि सौब नामक बिमा का अध्यपती साल्व किस प्रकार भगवान के हाथ से मारा गया साल्व सिसुपाल का सखाता और रुक्मिनी के विवाह के अवसर पर बरात में सिसुपाल की ओर से आया हुआ था उस समय यदवन्सियों ने युद्ध मैं जरासंदादी के साथ साथ साल्व को भी जीत लिया उस दिन सब राजाओं के सामने साल्व ने प्रतिग्या की थी कि मैं प्रत्वी से यदवन्सियों को मिटा कर छोड़ूंगा सब लोग मेरा वलपौरस देखना परिक्षत मूर साल्व ने इस प्रागार प्रतिग्या करके देवाद देव भगवान पसुपती की आरद न प् फिर भी वे साल्व का गोर संकर बजानकर एक बरस के बाद प्रसंद हुए उन्होंने अपने सरनागत साल्व से वर्मांगने के लिए कहा उसमें साल्व ने ये वर्मांगा कि मुझे आप एक ऐसा प्रमान देजिए जो देवता, असुर, मन, जगंदर, बनाग और राक्षत से तोड़ा न जा सके, जहां एक शाओ वहीं चला जाए, और यद्वंसियों के लिए अत्यंत भहन करो, बागवान सक्कार ने कह दिया ततास्तू, इसके बाद उनकी आग्या से विपक्चियों के नगर जीतने वाले मैदानव ने लोहे का सौब नाम बिमान बनाया, और साल उसे देखना या पकड़ना अत्यंत कठिन था, चलाने वाला उसे जहां ले जाना चाहता, वहीं पर उसके एक्षा करते ही चला जाता था, साल ने वो बिमान प्राप्त करके द्वारका पर सढ़ाई कर दी, क्योंको ब्रसनी बंसी आदवों द्वारा किये हुए बैर को सदा इसमान रखता था, परिक्षब, साल ने अपनी बहुत बड़ी सेना से द्वारका कोचारों और से घेल लिया, और फिर उसके फल फूर से लदे हुए उपवारों उद्वारों उद्वारों और नगरों फाटो को राजमहलों अटालियों दीवारों और नागरिकों के मनों विनोज के स्थानों को नश्ट वरस्ट करने लगा, उस रेष्ट विमान ने सस्त्रों की जड़ी लग गई, बड़ी बड़ी चट्टा ने ब्रक्ष, वज्र, सर्प, और ओले वर्षने लगे, बड़े जोर का बवंदरुट खड़ा हुआ, चार ओल धूरी धूल छा गई, परिक्षत, प्राचिन काल में जैसे त्रप्रासों ने सारी प्रत्वी को पीनित कर रखा था, वैसे ही सालू के बिमान को द्वार का पुरी को अप्चंद पीनित कर दिया, वहां के नर्नारियों को कहीं एक शण के लिए भी सांती न मिलती थी, परम यसस्वी भीर भगवान प्रद्वन ने देखा कि हमारी प्रजा को बड़ा कश्ठ हो रहा है, तो उन्होंने रित पर सवार होकर सब को ढाड़स वजाया और कहा कि डरू मत, उनके पीछे-पीछे सात्य की चारूर, देशन, सांब, भाईयों के साथ, अक्रूर, कृत बर्मा, भानुवेंद, गाद, सोको, इस सारण, आजी बहुत से बीर, बड़े-बड़े धन, धारन करके निकले, यह सब के सब महार थी, थे, सबने कबच पेन रखेते और सब की रक्षा के लिए बहुत से रत, हाती, घोड़े, ता पैजल, सेना साथ-साथ चल रही थी, इसके बाद प्राचिन काल में जै अपने दिव्यस्त्रों से छनवर में सौभपति सालू की सारी माया काट डाली, थी, वैसे ही जैसे सूर्य अपनी प्रखर क्रिलों से रवी का, रात्री का, अंधकार मिटा देते हैं, प्रद्विन जी के बाणों में सोने के पंक एवं लोहे के फल लगे हुए थे, उनकी ग प्रद्विन जी ने सेनापति के साथ ही सालू को भी सौवान मारे, फिर प्रत्तेक सेने को एक-एक और सार्थियों को ददस तता वाहनों को तीन-तीन वाहनों से घायल किया, महमना प्रद्विन जी के इस प्रकार और महान करम को देखकर अपने एवं पराई सभी सेने को उन कभी देखता तो कभी नहीं भी देखता, यदवंजियों को इस बात का पता ही ने चलता, कि वह इस समय कहा है, वह कभी प्रती पर आ जाता, तो कभी आकास में उड़ने लगता, कभी पाड़ की चोटी पर चर जाता, तो कभी जन में तैनने लगता, वह अलात चक्र के जमान मा जहां जहां दिखाई पड़ता वहां वहीं यदवन्सी सेना पती बाणों की छड़ी लगा देते थे उनके बाण सूर्य और अगनी के समान जलते हुए तथा विसले सांप की तरह असई होते थे उन्हें सालों का नगराका फिमाना और सेना अत्यंद기에 लगई यहां तक की यदवन्सी ओंके बाणों से सालों मुर्च्च्च्च हो गई परिक्षप सालो के सेनापतियों ने भी एद्वंस्यों पर खूब सस्त्रों की वर्षा कर रखी थी इसने वे अत्यंद पील थे परंद उन्होंने अपना-पना मोर्चा छोड़ा नहीं में सोचते थे मरेंगे तो परलोग बनेगा और जीतेंगे तो वियाकी प्राथती होगी इसलिए परिक्षर सालो के मंत्री का नामताद द्युमान जिसे पहले प्रद्यम्न जी ने पच्चीस वान मारे थे वो बहुत बली था उसने जपटकर प्रद्यम्न जी पर अपनी फौल जबन प्रद्यम्न जी का वक्षिस्तल फटसा गया दारुक का पुत्र उनका रधांक रहा था वो सारती धर्म के अंसार उन्हें रनभूमी से हटा ले गया दो गड़ी में प्रद्यम्न जी की मूर्शा तूटी तब उन्होंने सारती से काग सार थे तूने यह बहुत बुर प्रद्यम्न जी के सामने जाकर क्या करूंगा अब तो सब लोग यही कहेंगे न कि मैं युद्ध से भाग गया उनके पूछने पर मैं अपने अनुरूप क्या उत्तर दे सकूँगा मेरी भावियां हस्ती हूं मुझसे साफ साफ पूछेंगे कि कहो बीर तुम नपनसक कैसे हो गए धूर्सों ने युद्ध में तुम्हें नीचा कैसे दिखा दिया सूत अबस सही तुमने मुझे रण भूमी से भाग तर अक्षम में अपराद किया तारस्ती ने कहा आयसमन मैंने जो कुछ की आयसार्थी का धर्म समझ कर ही किया है मेरे समर्थ स्वामी युद्ध का ऐसा धर्म है कि संकट पढ़ने पर सार्थी रथी की रक्षा कर ले और रथी सार्थी की इस धर्म को समझते हुए ही मैंने आपको रण भूमी से हटाया है सत्रु ने आप प कर्मा अध्या समाप्त होता है चैनल को सब्सक्राइब करें वेल आइकन गंदी को दमाएं कमेंट बॉक्स में स्री रादे किसनार कें जैस्रीक्रिष्णा